हलो यू आल नेट पीजी 2019 कुलिफाइड डॉक्टर मैं नेम इस गुल्षन ज्या एंड वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल करियर मीडिया फ्रेंड्स आज का ये वीडियो आप सभी नेट पीजी 2019 एस्पिरेंट्स के लिए बहुत ही जाता स्पेशल है बहुत ही जाता इंप 2020 सेशन के MDMS कोर्स के लिए रिवाइस कट ओफ आने के क्या चांसेज हैं और वो कब तक आएंगे तो आप सभी एस्पिरेंट्स जो रिवाइस कट ओफ का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे उनका ये इंतजार खतम हुआ क्यूंकि गॉर्ब्मेंट ने MCI के साथ डिसकर्शन करके कंसल्ट करके MDMS कोर्स के लिए खाली सीटों को भरने के लिए MDMS कोर्स के लिए रिवाइस कट ओफ लाने का फैसला ले लिया है निर्ने कर लिया है और रिवाइस कट ओफ कुछ इस प्रकार रहेंगी पहले जो कट ओफ 50 परसेंटाइल जेनरल के टेगरी के लिए हुआ क 44 percentile person with disability candidates के लिए जो cut off होने वाली है वो है 39 percentile और SC ST OBC candidates के लिए जो cut off revise cut off होने वाली है आने वाली है वो है 34 percentile तो ये निजने लिया गया है government और MCI के बीच discussion में जिसे अभी तक NBE की official website www.nbe.edu.in पर flash नहीं किया गया है notification नहीं बेजी गई है announcement नहीं किया गया है मगर एक tweet के जरिये ministry of health ने ये message भेजा है और ये message मेरा आप सभी को पहुचाना बहुत जादा जरूरी था बहुत जादा special था तो आप सभी experience जो revise cutoff का बेसब्री से इंतसार कर रहते हैं उनके लिए ये बहुत ही अच्छी खबर है official website पर इस message को within nr 1-5 गंटे या दो गंटे में announcement कर दी जाएगी आप चाहें तो official website को चेक कर सकते हैं और notification देख सकते हैं अभी तक official website पर इस बात की announcement नहीं की गई है मगर ये निरनल ले लिया गया है ये निरनल पक्का हो चुका है तो revise cutoff जो मैंने आप से share की चैनल के लिए 44 पर्सेंटाइल पर्सन विडिसाबिलिटी के लिए 39 पर्सेंटाइल और स्टी स्टी ओबिसी कैनिडेट के लिए 34 पर्सेंटाइल का revise cutoff अभी निरनल लिया रिवाइस cutoff का निरनल लिया गया जो fresh revise cutoff होंगी वह इसी प्रकार रहेंगी तो आप सभी students ready रहें इस चीज के लिए अगर आपको वीडियो का content अच्छा लगा हो तो like और share करें और career media के चैनल को subscribe करना ना भूले notification bell ज़रूर प्रेस कर ले अगर मन में कोई भी doubt हो तो कभी भी comment box में comment post करने से question post करने से बिलकुल नहीं इसकिछाए या फिर दिये गए number पर call कर सकते हैं thank you so much अभी के लिए next वीडियो में फिर मिलेंगे बाबाइ thank you so much